है तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं कॉंटिनेटी चाप्टर है यह चाप्टर जो है हम लोग का तुम लोग को पता है इस लास्ट चाप्टर या दूंग नौ इसके बाद में सीलेबस हो जाए है कॉंप्लेट फाइन बटा ओके नाव लेट बिगिन विद दा चाप्टर लिमिट को मैं बहुत बढ़े दिए पड़ा हुआ है कल तो अभी मन स्टार्ट करते है कॉंटिन इटी तो है fine now let's begin with the continuity of the function कब बात बात नहीं करना विशां तर विकुल व यू वह यू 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 कब चंटिने तर अब बटेक आप देखा प्रन चक आप नहीं अगा मैंने कोई अगर फिगर बनाया तो वह उगा कंटिनेस फिगर वेन्वी ड्राव ग्राफ विदाउट लिफ्टिंग पेन दाट ग्राफ इस कंटिनेस ग्राफ बात क्लियर एक दम पराबरे अब आप मुझे बताओ तो function अपना अपना थोड़ा mathematical बात करते हैं तो function अपना कंटिनेस कव रहेगा इसके बात करते हैं अब मुझे तुम एक्चिर बता दो यह तुम्हारा x-axis है यह तुम्हारा graph है यह y-axis होगा 0 यह point है a a Φ्थ달 बताओ a के आजु-बाजु graph commenting है क्या क्या a के आजु-बाजु graph में कोई break है Chemical already a के आजु-बाजु graph में कोई break है क्या कोई break नहिंए बराबर तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि अगर a के अभर आप left side से जाओगे और मुझे function का answer चाहिए तो उसको मैं बोलूँगा limit of the function, limiting value of the function when x is approaching towards a from negative side उसको बोलते left hand limit what do we call we call it as left hand limit of the function at x is equal to a मतलब a के तरफ अगर मैं left side से आ रहा हूँ तो मुझे function की value क्या मिलेगी इसको बोलते f of a simple सी बात हैं बोलेंगे नहीं इंपुट अर्खो, output क्या बोलेंगी input a एक अट्पूट क्या आएगा input a रखो आON्पूट क्या आएगा f of a और पुरी क्लिर है की नहीं? simple सी बात है तो अगर input a के तरब आएगा left side से तो output क्या आएगा कमझ में आ है अच्छा चलो मैं A के तरफ और राइट साइट से आ रहा हूं तो इसका मतलब क्या हुआ मुझे function क्या मिलेगी limiting value of the function when x is approaching towards A from the positive side right side से मैं आ रहा हूं A के तरफ तब भी मुझे जो approaching answer है क्या मिल रहा है f of A जी तो मिल रहा ना आसपास क्या मिल रहा है f of A जी तो पास मिल रहा है value इसका मतलब क्या हो गया है इसको मैं क्या बोलूँगा इसको बोलूँगा मैं right hand limit of the function बढ़ाबर है exact तुम x की जगह पर A रखो तो answer कितना आता है f of A आता है मैं बराबर है तो left hand limit is equal to right hand limit is equal to value of the function then function is continuous okay when we see that function continuous and left hand limit of the function is equal to right hand limit of the function is equal to value of the function then function is continuous therefore we say that function is continuous at x is equal to A. Is there any doubts in mind? में पराबर है अगर left hand limit of the function is equal to value of the function then we call it as left hand continuous function इसको लिखने के लिए जगा कहा है अपने पास चल यहां लिख जेता होगा मैंने तुम से यह कहा कि मैंने यह कहा limiting value of the function when x is approaching towards a from negative side इसको क्या बोलते रहे what do we call it actually कहते हैं क्या आपन बताओ इसको कहते हैं अपन left hand limit of the function जब left hand limit of the function value of the function के बराबर हो जाती है तो इसे कहते हैं left hand continuous function बराबर है जब right hand limit of the function की जो value है x approach towards a from positive side इसको बोलते एक के तरह अगर आपन right side star function की value क्या होगी वो f of a होगी बराबर है f of x right hand limit of function की value और f of a के बराबर हो जाती है उसको बोलते है right hand continuous function क्या बोलते हैं पने से right hand continuous बराबर है तुमको सम्झा दिया हमने left hand continuous function का बोता है जब left hand limit बराबर value when left hand limit of the function is equal to right hand limit of the function is equal to value of the function सम्झा है ने सम्झा है क्लियर है क्लियर है क्लियर है left hand limit right hand limit और value तीनों बराबर चाहिए तब जाके function continue से का तब function में कोई break नहीं होगा मतलब मतलब क्या हुआ एक जस्ट पहले जो भी आंसर आ रहा एक जस्ट बाद में जो भी आंसर आ रहा और एक जस्ट आंसर आ रहा तीनों का आंसर अगर क्या है बराबर आ रहा इस ग्राफ में कोई break नहीं होगा यह ग्राफ फिल तरीके of the function when x is approaching towards a is equal to value of the function then function is set to be continuous at x equal to a clear है की नहीं? अरे बोलो के रहा है की नहीं? when limit of the function is equal to value of the function then function is set to be continuous at x is equal to a to be clear हुआ, definition is clear to all, any doubt, well done अच्छा function जब break, function में जब क्या आता है? function में जब break आता है तो हम लोग क्या बोलते हैं? यह function इस particular point पे क्या है? x is equal to a पर function में break आ रहा, x is equal to a पर function क्या है? discontinuous क्या है? देखको ज़ल्दी है ना? ब्रेक है ना यह पर function क्या बोलेंगे? discontinuous बोलेंगे, this particular point इस point पर graph ही नहीं है function के पास तो बोलेंगे discontinuous function बराबर है? तो ठीक है तो यह समझ में आ गया अब क्या होता है? इस type की discontinuity को में रिमूव भी कर सकते हैं? तो टाइप की discontinuity एक रिमूबल डिसकंटिनिटी अच्छा डिसकंटिनिस के लिए रहना क्या होता है? तो टाइप की discontinuity एक तो रिमूबल डिसकंटिनिटी एक तो नान रिमूबल डिसकंटिनिटी बराबर है? चलो कैसे देखो यह तुमारा y-axis है यह तुमारा x-axis है जीरो है मैंने बोला यह वाला जो पॉइंट है इस पॉइंट को मैं नाम दे रहा हूं के के है तो बराबर है तो एक मिट्र को फटा पर बता है तो डिसकंट कर लेता हूं मैं आरे साथ यह एक सेक्षिस हो गया यह तुमारी y-axis हो गया तुमारा जीरो गया इस पर हमारे पास कोई वैलू नहीं है यहां पर अब अब मुझे बताओ क्या एक्स की वैलू ए पर फंक्चन कंटिनेस है गया अब मैंने बोला यह वाला जो पॉइंट है कि यह के टू है और यह वाला पाइंट के तुमार पास के वन है तो मैं यह पर बोल रहे यह फंक्चन का नाम है y is equal to f of x तो मैं बोलूंगा limiting value of the function at x is equal to a कितना आ रहा है? limiting value of the function कितना आ रहा है? किया पर break है मतलब function क्या है? discontinuous है ना discontinuous मानते हो ना किया पर कोई value ही नहीं आ रही है अच्छा a पर क्या value है जरा समझाना a पर क्या value है? input मैं x की जगा पर a रहांगा तो output क्या मिल रहा मुझे? इस point पर यह answer है k2 है के नहीं है बताओ मुझे? आया ना यहां पर फिल हाल function क्या आ रहा है? function में break आ रहा है function a पर discontinuous है मानता हूँ यह पर graph नहीं है पर अगर मैं इस point को इस जगा लाकर fit कर दूँ तो यह feel हो जाएगा कैसे यह feel हो जाएगा यह graph continuous हो जाएगा बराबर है कि ने बराबर है? अगर यह जो missing point है कि point को मैं अगर इदर लेकर आया तो यह gap फिल हो जाएगी gap फिल होने की वैजे से graph क्या हो जाएगा continuous हो जाएगा क्या मैं अभी इस graph की discontinuity को remove कर सकता हो गया हाँ आप इस graph की discontinuity को remove कर सकते हो के लिए आपको क्या करना पड़ेगा यह जो point है इसको कहा रखना पड़ेगा यहा रखना पड़ेगा तब जाके graph क्या बन जाएगा continuous बन जाएगा here in this case इसको बुलेंगे यह missing point है इसको वापी से आ लेकर आगे तो function continue बन जाएगा इसको बन जाएगा इसको बन जाएगा इसको बन जाएगा इसको बन जाएगा रिम्योबल टाइप आप अब दिसकुंटिनिटी जाओगी उसको भी इसका सकर लेते अब यहां पर क्या यहां पर पता है कुन से किस चला limit of the function is not equal to value of the function यह हुआ यहां इसलिए function discontinuous है at x is equal to it क्या मैंने सही लिखा है limiting value function कितना है k1 लेकिन exact value कितनी है k2 k1 k2 की height में difference है दोनों बराबर नहीं है को अगर लिए था function वाल्यू के बराबर नहीं होता था function क्या होता है इसकैन ImFi क्या Р춰 मांते हो तो क्या इस की डिससकर को रिमूय कर सकता हो और है मैं इस डिससक्वॉत यहां मैं जल्दी बोलो मैं अगर इस function क्या बन जाएगा अने बıt गए तब जाकि function की अन्दिन बन जाएगा तो अभी फिलाल क्या Stellan discontinence क्या बन सकता है continuous बिश्ट किया बोलेंगे रिमयोबल टाइप ओफ डिस कॉंपति फिस जा जा सकता भाइब बडरावर है अब अब एक और केस होता है नन रिमोबल टाइप अब डिसकंटिन्स नन रिमोबल मतलब यहां समझा ज़ेता है यह तो मारी य एक्सिस यह एक्सेक्स एक्सेक्स पारी जाओगे क्या यह फंक्षिन, डिसकंटिनूस रहें सляते करो बस हां बोल दो बिनास सिदह के खें LA हाँ अरे अगर अगर अपन यह की तरफ एक लेफ साइट से आ रहें हां मैं अंसर क्या मिलेगा ? के टू लेकिन अगर आपन यह के तरफ राइट साइड रहें हां हाँ है के वन लेफ्ट साइट से आने वाला आंसर राइट साइट से आने वाला आंसर बिलकुल अलग है मतला मैं बोलूंगा का लिमीटिंग वल्यू अपने को कि मैं आप लिच सकता हूं लाचल इसनग वाल तो आरेचल ग्राफ में ही ऐसा प्राव्लम है में लेचल के और जा रहा देखो लेफ साइट अगर मैं X को लेखे अगर एक के तरण फिर को यंधि एक के तरफ फिर को आंसर क्या मिलेगा की टूसुग्ट अगर मैं राइट साइट से लेकर आँगा extra Aنसर जालों के तरफ तो आंसर क्या मिलेगा के बन् tip दोनों की अंसर में difference है ना और को उटा के इस पर रख दूंगा तो ग्राफ ही जाएगा ऐसा तुम कर नहीं सकते इसका मतब जो ग्राफ को दिया है वो ग्राफ में लह चलो और चलो आर चलो है तो फंक्शन कभी continuous नहीं बन सकता बराबर है तो यह फंक्शन क्या हो गया इस फंक्शन की discontinuity को कभी कर ही नहीं सकते इस केस में बोलेंगे जब LHL आर अरा चलो नहीं होगा वो लेंगे दान रिमोबल डिसकंटेनटै। आर गया ओर डिसकनिटो को में रिमूब नहीं कर सकते है यह ने क्लेर है यह अपना नान रिमोबल टाइप आफ डिसकर ठीक है बटा नान रिमोबल नान रिमोबल टाइप डिस कंटेनियर रहे है अले मिलीगा तुमको आगे बढ़े continuity on the interval अरे सिंपल सी बात है यह तुम्हारे पास x axis है तुम्हारे पास तुम्हारी y axis है कोई graph continuous है यह से लेकर बीके बीच में कि कब पता कर सकते है पर ग्राफ एसे बीके अंदर के सारे पॉइंट पर continuous रहता तब ग्राफ एसे बीके बीच में जितने इंपूट आ रहे है उन सब इंपूट पर आपको कुछ ना कुछ क्या मिल रहा है आउटपूट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है तो ए से बीके बीच में जितने भी पॉइंट तुम्हारे पास इन सब के लिए उनको कुछ ना कुछ चाह मिल रहा है आंसर तो मिली रहा है इसले क्या बोलती है इसको पन लोग इस टाफिस कंटिनियस इन डा इंटरवेल ओपन अब हर एक कंटीनियस होगा तर पूरा जाह मिल बात सिंपल सी बात है आप अब अब हम क्लोसें ट्रवेल एग अब मैं एक मीन में UHर एक लेकर बी को लेकर हर एक पॉइंट पर हमको अब कंटिनस आ गयाशस से दिलिप में पूरा गाफ क्योंग वैसे इसई है अब हर तो पॉइंट अपना क्लियर हो गया ठीक है अब देखो सिंपल सी बात है अगर कोई function continuous है किसी पर्टिक्लर पॉइंट पर तो उसको अगर क्या करें किसी के से किसी बात आफ अपने पास f और जी दो लग लग अलग function दो नोग मुट्यमि मैं और बात दो होका अगर labour संटेंस होने भाला He is very huge समझने में है चलो कि यहां तक समझ में आगया है में का इतने काम एक दूमारा है इतने काम हो जाएगा तुम हां जतने से काम वा उतना कम उतना करा दिन ने जुडत में आपकर टॉत Koska सबरा वांताThat अच्या अच्छा यह तुमको आता है continuity of standard function मैं बता लेता हूं चलो सबसे पहला point यह है कि तुमको मैंने लिखा f of x is equal to 2 क्या यह function continuous है बिल्कुल है अरे तुम कुछ भी रखो ना इसका graph कैसे बनेगा ऐसा बनेगा देखो तुम कुछ भी रखो answer तो तो तुम्हारा 2 यह आएगा लेको तुमलियर नमम्हाराद हमको हमेशा graph अइसा भी मिलेगा zero पर Meer टू one पे टू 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 ऐसा यह इसा हमको कहते है पुख मुच्छ अंच्टिनेस ग्राफ वोट डिवी कॉल इट राफ है ग्राफ से राइए व तक आंच्टेंट फॉंच्टीन वाट रू जी तो यह पंच्टिन्च वहा सारी फर इस पर कांड्राशिक न होता है तरय को यह होता है in कि पता ले सो में एस ना करणल कि तुमारी यह ले? रहा है याजन यस्वाला टॉली तरीखे से है यह फाला ग्राफ की तरीक ने ग्राफ दिखते हुあの तो यह ग्राप में किक्वार ब्रेक लिहा हुआ है कि सारे यह ग्रेखे जारे जीन नंबर फरेदी पािन by नम्बर में यह बाद अर अ yeah जो नहीं होगा है प्रोवाइड डिनामेंटर जिरो नहीं होना चाहिए ना ओके तो यह अपने डॉमेंड में कंट्रीनेश बात है तो किस पर नहीं होगा जहां पर जिरो तरह पर नहीं होगा तोबल सी बात है ना या पर दिनामेटर जरोगा वहां पर ब्रेक आएगा उसको छोड़के बाखि सारे पॉइंट पॉइंट क्या रहने वाला है करने से रहने माला है कमज़ गया है ओके को पता है यह वाला ग्राफ किसका होता है कि तो मारी वाई एकसे है और एकसे है तो इसका क्राफ होता है यह एडिया इसका होता है यह वाई इक जानते हो गया एकसे जेकर 0 डालो तो क्या मिलता infinity एकसे जेकर इन्सिनिटिटिष डालो क्या मिलता अप्रोचिंग 0 पॉजिटीव पॉजिटीव नेगड़ी नेगड़ी यह ग्राफ 0 को छोड़के बाकी सब पर क्या है एंटिनेस है कि नहीं है ना यह राशनल फंकिन का ग्राफ होगए अब उसके बाद मॉड एक्स मॉड एक्स तो तुम खुद ही जानते हो यार बताने की क्या जोर होता है यह ता ग्राफिस का होता ही है फाइज इक्वल टू ओ अग्स यह सब बहुत बार डिसकस कर चुके है अना यह ग्राफ भी सारे पॉइंट पर कंटिनेस होता है कोई दि कि अग्स पावर एक साय एग्राफ भी यह होता है हमेशा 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 जब ए-पॉजिव है आप होना भी चाहिए ओविसली इयमिचां पॉजिटों ऑख ग्राफ जानते हों इसका बेस्ट एक्जामपल क्या है इतन् पाव जानते बदिफ और का ग्राफ क् लॉग तरह से चीन अट जभाम के सब्सक्राइब पनीप दर्यास घोलो कृई कि पर प्लीकल का रहा है रहे को तंट वीख में तो फूराइफ रॉनज़ आधिका सब्सक्राप शार चाट Delhi क्यों कंटेनग सब्सक्राम उसके सब्सक्राल कौइड लोगेव यह कि बना लेड़ा है लॉग सी आप गैरा आ कि एक सक्से्टार तुम्हारी क्या यह था पाइट आप या प्य बराबर लॉग दोबी devas यह वह लागराव वी क्या होता है यह वन न क्रमाघिरो यह ग्राव फुरितंस्त तरही होता है में में कर अब जब एक से बड़ा ऊगा हर पॉइंट पे मिराफ क्या होता है यहां पर कंटिनेइस होता है javar no in the break बाकितों बताने के जरुत नहीं 3 USA कि ही आयर अधर गराब भी होता तक्रेस अधर भी उपने को आ जाएगा पड़ा स्ीम्पल ग्राफ अधर नौलेज के लिए जान लो मुझे बताओ gif of x की graph की बात कर रहा हूं मैं याप ठीक है न बटा याइव एक की graph की बात कर रहा हूँ रूख बाइ बराबर gif of x अच्छा अब point रखूंगा input और मुझे output बताना तुम ठीक है न चलो input में x की जाके 0 डाला तो 0 का gif रिता होता है 0 इनपूट जीरो आउट्पूट भी 0 अगर एक की जाकर में डालूंगा 0.1 0.1 का gif की इता होता है 0 पड़ा दाना देल दो तिन बार आना इंटेजर वैलू 0.3 का भी जिया आफ क्या होता है 0 0.2 का 0 0.3 का 0 0.3 का 0.9 का भी गया होगा 0 पर जैसे ही वन आता वन का इंटेजर आएं वालू कितना होता है 1 मतलब या graph अभी यह है वर्क कर रहा है लेकिन वन पर कितना आता और लिए पार के लिए ठावया 4 .1 के लिए 1.2 के लिए 1 1.3 टो कहां तक आएगा वन तो तक आएगा जैसी 2 आएगा तू का जीन कितना होता है 2 एस सगे अ गरा पार सिकोल स्टि वैसा यह कहा आएगा वैसा नीचे आएगा so minus 0.2 का जित्ता होता है minus 1 एक जिरो का तो 0 ही होता है minus 0.2 का minus 1 minus 0.2 का minus 1 तो यहाँ पर आ जाता है यह वाला graph और यह वाला फिल हो गया minus 1 का जिया खुद क्या होता है minus 1 यह होता है कि इस तरीके से step function काम करता है यह हो गया तुम्हारा graph हो डाउट समझने में की आगे बड़े है यह पॉंख्षन काहा पर कंटीनेस होता है इंटीजर वाल्यू के बीच में देखो 130 के बीच में continuous है वन पर continuous है क्या याद रखना gif function क्या लिख देता हूं मैं gif function is discontinuous at x is equal to integer समझा जब जब x integer होगा तो 1 के पहले 0 1 के बाद 1 gap आ गया मतला function break हो गया 2 के पहले 1 2 के बाद 2 gap आ गया function break हो गया function break कहां का हो रहा है integer value पे break हो रहा है function disconnect का रहे था जब x क्या रहे था तुमारा integer रहे था क्लियर हुआ के नहीं क्लियर हुआ पॉइंट क्लियर है चलो तुमारा ग्राफ था y is equal to gif of x का अब तो बार अब तो कुछ बताने की जरूतनी fractional part का भी ग्राफ बता दू क्या ज़रत तो नहीं पड़ेगी ठीक है क्लियर हो गया कितना ही समझ लो fractional part का भी ग्राफ मतलब पता है ना पता ही देता हूं चलो लग्यात बता देता हूं फिर question पर आते है y is equal to fractional part of x इसको हम लोग क्लिक्सिक से number minus integer डिसकास कर चुग है लिमिट याप्टर में number में से integer हटा है तो fraction मिलेगा समझ मैं कि नहीं है इसका ग्राफ कैसे बनाते है अपन अच्छा 0 का यह देखको यह 1 है 0 का fractional 0 0.1 का 0.1 0.2 का 0.2 0.3 का 0.3 तो ऐसे 0.4 का 0.4 0.5 का 0.5 समझा गया जैसे करते करते यह वाला सारा आएगा लेकिन जैसी 1 आएगा जैसे 1 आएगा तो 1 का fractional part 1 नहीं होता है क्या होता है 0 बन जाता है तो 2.1 का 0.1 2.2 का 0.2 2.3 का 0.3 जैसे करते करते यह आएगा और जैसे 2 आएगा 2 का कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा यह ग्राफ इस तरीके से work करता है तो यह ग्राफ भी कहां पर break हो रहा है देखो 0 से 1 के बीच में graph continuous है ना और एक्जाक्ट 1 पर 1 के लेफ्ट पर उपर 1 के राइट पर नीचे 2 के लेफ्ट पर ऊपर 2 के राइट पर नीचे ग्राफ में break आ रहा है यह function integer वाल्यू पर क्या होता है discontinuous यहां पर लिख दूँगा गया fractional part of x is discontinuous at x बराबर integer अरे यह सा और नो यह दोनों वाल्यू कहां पर break करते हैं integer वाल्यू पर ही यह दोनों वाल्यू ब्रेक करते हैं इन पर ही वो discontinuous होंगे बात पूरी क्लियर है विदाउट समझने में नहीं बाकी और कुछ जानने की जुरत नहीं हमको सब आता है limit में सब पढ़ चुके इतना जानलो बाकी और कुछ मत जानो जित्ता मैंने बताया उतना ही जानना है बाकी और कुछ जानना नहीं तो इसी को ध्यायम में रखते हुए हम हमारे पहले कुछ बस इतना ही पढ़ना देंगे ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना तो पांच्छी कोशन अच्छे च्वाल लगा देंगे जाप्टर फिनिश ठीक है आiende ऊपके का करना यह फंक्राइब लूइब नको दिया हुआ है इसे हैं अधिकरा ब को को हम को कैकुल बताने इसके लिए फंटीन सरे तो तो सबसे पहली बात मुझे एक चीट बताओ, function already continuous है ना? पहला सवाल, function किस point पर continuous है? function is continuous, बराबर है, continuous दिया हुआ ना, तुमके मतलब सारे point पर continuous दिया हुआ है ना, पर अपन continuity के किस point पर बात करेंगे, 0 पर बात करेंगे, तो यह function है, और 0 के आजू-बाजू कौन सा function है, यह अकेला function है, अच्छा मुझे बताओ, 0 के left पर कौन सा function define है, यह x-axis की बात कर रहा हुआ है, input अगर 0 से थोड़ा सा छोटा है, मतलब 0 नहीं है, जब input 0 नहीं है, तो function use करेंगे यह वाला, जब input exact 0 है, तो function use करेंगे के, समझ आएगा मैंने क्या बोला, function continuous है, तो definition क्या होगी, हम बोलेंगे कि as, function is continuous, at x is equal to 0, अरे 0 पर भी तो continuous होगा ना function, अज 0 पर ही क्यों उस कर रहा हूँ definition में, क्योंकि 0 के ही आजू-बाजू अपने 0 पर exact value दी गई है, और 0 के आजू-बाजू पर भी हमको value दी गई है, therefore I am talking about only 0 point, so as function is continuous at x is equal to 0, therefore, limit of the function, when x is approaching towards a, is equal to value of the function, समझा गया, limit कौन से point पर, 0 point पर, किस पर continuous यह 0 पर, so limiting value of the function at x is equal to 0, is equal to value of the function, definition नहीं है, limit of the function is equal to value of the function, clear हुआ कि नहीं clear हुआ, limit of the function is equal to value of the function, बात पुरी क्लियर है, कोई doubt समझने में है, नहीं है, ओके फाइन, तो, अब मुझे बताओ, limit of the function, when x is approaching towards 0, function कौन सा उस करूँ मैं, function 2 ही तुमारे पास, एक तो यह वाला function है, और रिखते वाला, तो कौन सा function उस करेंगे, उपर आला, क्यू, जब x 0 को जा रहा है, मतलब x 0, नहीं है, तब कौन सा function उस करेंगे, यह वाला, बताओ, क्या होता फिर, 1 by x, कितना हो जाएगा, log of 1 plus 3x upon 1 minus 2x, यह limit of the function की value है, and what about f up 0, f up 0 कितना है, अरे function में x की जगर 0 रखेंगे, तो value क्या आएगी रहे, k आएगी ना रहे, जब 0 नहीं है तो यह value करेंगे, जब exact 0 तो function की value क्या रिखना पड़ेंगे, k, k, यहाँ पर क्या रिखना पड़ेंगा, मुझे, यहाँ पर रिखना पड़ेंगा, k, और यही तो के लिए लाना है मुझे, अब limit का सवाल बनेगे, के लिमिट का सवाल बनेगे, के लिमिट का सवाल बनेगे, log a by b है, तो सिधा क्या कर लूँगा, log even log भी कर दूँगा, जो पता है वो करूँगा न मैं, क्योंकि log के लिए मुझे प्रापरटी मालूम है, मालूम मैं कह रहें, 1 by x, log a by b क्या होता है, log of a minus log of b, yes or no, कितना हो गया, k, तो यह 1 by x, दोनों साट भीज देता हूं, मैंने, मदद दोनों में ब्रेक कर देता हूं, मुझे क्या मिलेगा, limit x approaching 0, log, 1 plus 3 x by x, minus log, 1 minus 2 x by x, फिर is equal to कितना हो गया है, बात बराबर है, तुम्हारा पास identity है कि नहीं है, log 1 plus x by x, कितना होता है, 1 होता है, मालूम है कह नहीं है, पढ़ा था न, अरे, प्रापर्टी, अरे, एल हॉस्पिटल लागा थे, डारेक रीजल्ट है न, मेरे पास, खतम करता है, log 1 plus x by x, क्या होता है, 1 होता है, खतम, क्या करूँगा मैं, log 1 plus x by x करने के लिए, बोलो, एक काम करते है, log 1 plus 3 x, multiply by 3 कर दूँगा, और इदर में, यहां पर भी 3 कर दूँगा, यह limit है तुम्हारे पास, limit x approaching 0, बाहर ही रखते हैं इसको, ठीक है, यहां पर log क्या था है, 1 minus 2 x, नीचे में already x है, क्या करना पड़ेगा, minus 2 से, divide minus 2 से, multiply, बराबर है, क्यों ऐसा किया, क्योंकि same by same बनाने के लिए, यहां पर 3 x चाहिए, यहां पर x चाहिए, x चाहिए, log 1 plus x by x कितना होता है, 1, यह आंसर कितना हुआ फिर, 1, यहां पर कितना है, 3, यहां पर कितना है तुम्हार, minus, limit अंदर चले गई, इसका अंसर कितना होता है, log 1 plus x by x, कितना हो आंसर, 1, वाजू में कोई है, minus 2, right side में कोई है, k, यह कितना बन गया, 5, बराबर कितना हो गया, k, आया किनी आंसर, full of effort, match कर गया आंसर, चलो, आगे बड़े, समझा गे ने समझा, इस तरगे से आपको limit of the function is equal to value of the function करना पड़ेगा, clear हुआ, यह सी log दीगा, cut से click उचाथ property अपने बावा, limit x अपरो 0, log 1 plus x by x, ठीक है, आगे बड़े, अपना आंसर आ जुगा है, next, f of x हाँ, यहाँ पर आप नोटिस करो, function अल्यडी क्या दिया हुआ है, function अल्यडी continuous दिया हुआ है 0 पर, तो मैं यहाँ आपर लिख दूँगा, as function is, as function is continuous, as function is continuous, at x is equal to 0, so definition फालो करेगा, तो यहाँ पर limit of the function is equal to value of the function use करूँगा या कुछ और use करूँगा, तो क्योंकि exact 0 पर यह function है, 0 के left पर यह function है, 0 को right पर यह function, मतलब मुझे use करना पड़ेगा, left hand limit of the function, at x is equal to 0, बराबर, right hand limit of the function, at x approaches 0, बराबर, value of the function at x is equal to 0, clear है की निक लेह रहे है, left hand limit is equal to right hand limit is equal to value of the function, तभी तो क्या होता है, function continuous होता है के नहीं, पर क्या last question में मैंने यह definition use की थी क्या, नहीं क्यों नहीं use की थी, क्यों, इसका reason क्या है, इसका reason बस इतना ही है, कि 0 के left पर भी यह function use हो रहा है, और 0 के right पर भी यह function use हो रहा है, तो जब left, right पर same function use हो रहा है, तो मैं LHL, RHL की यह use करूँगा, तो नहीं पर से भी function use हो रहा है, समझ आया की नहीं समझ आया है, यहाँ पर अलग है, 0 के left पर को यह और फंक्यान है और 0 के right पर को यह और फंक्यान है, A और B की निकालने, तब तो जाके A plus B आयेगा, तो मैं सब्सक्राइब पहले left hand limit को solve करता हूँ, limit when x is approaching toward 0 from left side of the function, चेलो function को इस करेंगे, limit x approaching 0 from left side, यहाँ पर function आयेगा, sin a plus 2 into x plus sin x divided by x, clear है की नहीं clear है, मैं क्या करूँगा अभी, x को अलग अलग कर दूँगा न, चलो, x को अलग कर देता हूँ, तो यहाँ पर क्या मिलेगा, limit x approaching toward 0 from negative side, sin a plus 2 into x by x plus sin x by x, यह सार नो, तो मालूम है, sin x by x क्या होता है, 1, लेकिन same by same चाहिए, और 0 by 0 भी चाहिए, तो यहाँ पर limit x कर देकर 0 बनता, 0 by 0 हो रहा, लेकिन same by same नहीं है, क्या करना पढ़ेगा फिर बताव मुझे, sin a plus 2 into x, नीचे में स्रीफ क्या है, x है, तो यहाँ पर क्या देना पढ़ेगा मुझे, a plus 2 से मैंने divide कर दिया, a plus 2 से मैंने क्या कर दिया, multiply भी कर दिया, हो गया, यहाँ पर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि sin x by x तो क्या होता है, 1 ही होता है, बाहर तुमारे पास limit है, x approach is 0, तो limit अंदर apply कर रहा हूं, तो इस का अंसर किता हो जाए, लिमिट लगाने पर 1, बाजु में कौन multiplied है already, a plus 2, फिर बाजु में क्या है, plus, जब limit लगेगी, इस पर sin x by किता होता है, 1, यहाँ लिख दिया, मैंने 1, और ठीक है, यह कहा है, तुमारे किसका अंसर आया, कि तुमारे left hand limit है, समझ मैं आ रहा है कि नहीं रहा, left hand limit is equal to क्या है, right hand limit is equal to क्या है, value of the function, yes or no, is equal to left hand limit बराबर value कर सकता हूँ क्या मैं, कर सकता हूँ ना यार, क्या दिक्कत है, आपका सकता हूँ ना, चलो left hand limit निकल क्या पहले, तो अब अपने काम करते, अब आपने right hand limit निकालते, यह चलेगा बेटा, हम भी टॉक अब राइट hand limit, यह तुमारा LHL इसको box back में डाल कर रख देता हूँ, अब हम आएंगे right hand limit, तो मुझे लगता right hand limit को अपने को next page पे लिखना चाहिए, ज़ए अपने जगह नहीं है, x plus 3x square, तो limit, when x is approaching towards 0 from right hand side, function क्यों साथ यूज़ करेंगे, हाँ, आपर साथ यूज़ करेंगे यह वाला, x plus 3x square, x plus 3x square, एक पावर में कितना है, 1 by 3, एक पावर में कितना हूँ, 1 by 3, मानत x के पावर में कितना आ गया, 1 by 3, divided by x के पावर में कितना हूँ, 4 by 3, यह उल्ट आए गया पूर बाइधरी बड़ा वर्ड़ी तो है इसकी लिमिटिंग वैल्यू अपने को तो करने है अला कि मैं लिमिट डालूंगा तो जिए रोबाइब रोका फॉर्म तो बन रहा है उसमा नो डाउट है लेकिन थोड़ा सा अच्छे तरीकर तो बन रहा है पर करता हूं आ मैं काम करता हूं आ एकस को यहां से वन बाइतो अल्य प्रेजन आपे यहां से लिघाद एकश कॉम एक काम लेंगे तो एकश के पांट पार बाइत आएуск ठीक है तो यहां पे किया सींता इद ट्रीकैन बस्क्रयमक की सुर्षरण प्लस थ्रीए अगर मन्यें एक एक्स कॉमें बस्क्रíन, पीया इक्स निकालए यहां पर यहां पर चाहिए गांतानेस, 3x के पावर में कित्ता हो गया 1 by 3 minus 1 divided में कित्ता हो गया क्या मैं इसको लिए सकता हूँ x into x के पावर में 1 by 3 अरे यार एक के बार 4 by 3 ना 4 को लिए सकते हैं 1 plus 1 by 3 अलग अलग कर दिया इसको कर सकते हैं यहां ते लिमिट क्या होगे यह लिमिट x approach 0 from positive side यह और यह क्या होगे अपने लिए यह बचा अपने पास अभी आया ना बचा की निए बचा चलो अब आप मुझे बताओ अब मैं इसको solve कैसे करूंगा अब हाव कैना solve इस लिमिट x approach 0 from positive side 1 plus 3 x के पावर में 1 by 3 minus 1 by x इस बोलो क्या किया जाए अब फार्म चेक करो जरा अब अपना कामी है ना फार्म चेक करो वाई लालते जाओ फार्म चेकर क्या बन रहा अभी 0 by 0 अब लगां को तो इसी जाएगा क्या अब नीचे का derivative 1 हो जाएगा खतम हो जाएगा यह यहाँ पर दिक्कत जारी थी मेरे को यहाँ पर 0 नहीं बन रहा था डारेक ना हालकि यहां 0 by 0 का फार्म था लेकिन लह रूल लगाने पर नीचे वाला खतम नहीं हो रहा था यहाँ पर लगा सकते यहाँ पर मैं बोलूँगा 0 by 0 का फार्म है तो मैं लगा दूँगा लह रूल और सब जानते है ले चुरूल क्या होता है लिमिट एक सप्रोच जीरो फ्रॉम पॉजिटिव तर डिफरेंचेट मारेंगे तो किता होगा 1 by 3 फिर सामने x plus 3 x के पावर में 1 by 3 minus 1 that is minus 2 by 3 1 by 3 minus 1 that is 2 by 3 बराबर है फिर अंदर का दिरूटिट किता होता है अंदर का दिरूटिट होता है 3 1 का जिरो 3 x का 1 डिवाइड में x का दिरूटिट होता है one हाना तो क्या आप limit डालने में कोई दिक्कत कोई भी दिक्कत नहीं यह cancel हो गया limit रख दो कितना मिलेगा कि बोलो कितना मिलेगा 0 डाल ता भी 1 ही आता ने आपर यह 0 हो जाएगा सब खतम होगा 1 ही आया समझ मैं we have here right hand limit limit x approach 0 from positive side of the function का अंसर किता है 1 आया right hand limit 1 है left hand limit तुमारी कितनी है left hand limit तुमारी कितनी है left hand limit तुमारी यह है ना left hand limit ठीक है a plus 3 है यह तुमारी left hand limit यह तुमारी right अभी क्या करना बड़ेगा left hand limit बराबर right hand limit बराबर value of the function ठीक है तो by definition अना by definition क्या करना चाहिए बताओ by definition left hand limit of the function that is a plus 3 b right hand limit of the function that is 1 is equal to value of the function that is अना value कितना है बटा value b है value of the function that is b बात बराबर है गया अब मुझे बताओ what is the value of b b कितना बन गया b बन गया 1 अच्छा अब इन दोनों के इकवेट करो a plus 3 बराबर 1 तो a कितना हो गया minus 2 what about a plus b a plus b चाहिए कि क्या चाहिए a plus 2 भी चाहिए हमको चाहिए a plus 2 b a कितना है बटा minus 2 plus 2 b कितना है अपना 1 अच्छा अंतर कितना आ गया जिरो समझा तो यह अंतर क्या अपना a plus 2 b का अंतर जिरो दिया आए गया हाँ दिया हुआ है option a कोशन क्लियर है कि नहीं क्लियर है कोई डाउट हो तो पूछ सकते हो अपन एकदम सिलेक्टिव 4-5 कोशन करेंगे उसमें सब टाइप आजाएंगे एक बार डायरेक वाला आया अभी इस वाले में क्या आया लेचल बराबर आरे चला एक जी आया वाला भी करेंगे कोई डाउट हो तो पूछो मिझे लेचस केसे निकाला हमने अरेचस भी निकाला हमने वैली भी निकाली और तभी एक वेट कर दिया तो अपने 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 को आंसर मिल गया ठीक है बटा आगे बढ़ू देखो इस क्वेशन में जी आएफ आया है तो जी आएफ आ रहा है ठीक है तुम लोगों को लिमिट एकस इंटू जी आएफ और पॉर बाइ एकस का एकस अप्रोच जीरो इसका आंसर अपने को ए दिया हुआ है बढ़ा बढ़ा है ओके दिया है तन देवल्यू आफ एकस अपने को निकालना है एकस जिसके लिए जिसके लिए पार विच एकस इसके लिए फ़ुर विच फ उफ एकस ईक्वाल जी-खूआर इंटू साइन पाइ एक्स इस कंटिनिस होना चाहिए बढ़िया कोश्चन है पहले तो पूरा पूरा समझना पड़ेगा यह क्या दिया है एक्टुलिए तुमको यह फंक्चन है यह लिमिटिंग वाल्यू दिये उसकी एक्स इंटु जी आएफ पूर बाए एक्स कि आएफ कि आएफ मतलब पता है ना क्या होता है जो अपने को इंटेजर मिलेगा तो एक्स इंटुस का जी आएफ इतना मिल रहा है अपने एक के बराबर दिया हुआ है अब उसने क्या बोला एक्स की बताओ कौन-कौन सी वैल्यू है आपके पास जिसके लिए यह फंक्यन हमेशा ही क्या रहेगा इस कंट्नेस रहेगा कि आजर गया बास तमझा रहे है ठेक है तो अपने एक काम करते है पहले ये इसको दिक आओ करके ये निकालना पड़ेगा अना तो जब तब अब इसको decode करके नहीं निकालूँगा तब तक वो मैं आगे नहीं बढ़ पाऊंगा ठीक है अब सवाल या था कि यार इसको हम solve कैसे करें इसको decode कैसे करें हां क्या अबले option option में रख के देखेंगे क्या पर क्या रखोगे दूम हां है अटक करतो तो उंको पता है का 4co तो सिंब कर इसमा देखा है ना कै कि तुम तो जानते हो कि LET मतलब क्या होता है या मतलब ह peculiarredit मामडायक्रेक्शन हो जानते हो इस बात को जानते हो जानते हो मुझे पहले बताव्ट आफड़ जानते हो, अरे number minus fraction तो gif होता है, तो मालूम है किसी भी number को कैसे लिख सकते हैं, किसी भी number को लिख सकते है, number का gif plus उसी number का fraction, यह मैंने limit chapter बहुत अच्छे से detail में explain किया हुगा है, तो gif मतलब क्या होगा, number minus fraction, जिखा सब को समझ में आया, यह value किसके बराबर है, यह value अपनी a के बराबर, अब इस step को मैं यहाँ लिखता हूँ उपर, तो x को multiply कर रहा हूँ, तो limit क्या मिलेगा, limit x approach 0, यहाँ पर 4 minus x into 4 by x का fractional pi, that is equal to a, बात बराबर है, अब 4 पर तो fraction नहीं लगेगा, limit नहीं लगेगा, तो 4 तो बहार हो गया, minus, limit कहां लगेगा, limit लगेगा, शिर्फ यहाँ पर, बात पुरी बराबर है, समझा, अब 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 अपने को यह वाला discuss करना है, यह कितना होता है, 4 by x की value किसी नहीं होती है, यह अपने को discuss करना है, 4 by x, fractional part into x, कैसे करेंगे, तुम बस इतना बता दो मुझे कि fractional value है, वो कहां तक जाती है, fractional value, बोलो पटापटो, fractional value कहां तक जाती है, fractional value का answer, अरे अंदर कुछ भी रहो न, अपने को क्या फरक पड़ रहा, हमको तो पता है, इसका जो आने वाला answer है, वो हमेश्या 0 से 1 के बीच में ही लाई करेगा, 0 तो कभी नहीं होगा, 0 से 1 के बीच में ही लाई करेगा, समझा, yes or no, कुछ भी कर लो न, fraction है न, fraction कहां से कर जाता है, 0 से 1 के बीच में ही जाता है, तुमको बता चुगा हूँ, अब भार में कोण multiplied है, x multiplied है, x कहां जा रहा, 0 को, मैंने बोला, 0 से 1 के बीच का कोई भी value, इंटू क्या है, इंटू क्या है, x की जागा 0, limit डालना पड़ेगा न, तो यह क्या देगा है, अरुदू को क्या लगता है, यह कोई भी finite value होगी, यह कोई भी finite value होगी, 0 से 1 कोई न, कोई एक number होगा, 0.4 होगा, 0.4 into 0 क्या होगा, तो ultimately, यह value कहाँ जाएगी, 0 कोई जाएगी, ultimately अपना यह क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा, 4 minus यह पूरा 0, is equal to a, a के लिए कितने आ गई, 4, यहां तक समझा के बताओ, थोड़ा अच्छा कुछ है नहीं है, समझ में आया तक, क्या किया मैंने, चलो, मेरा a आ गया, अब मैं आगे बढ़ता हूँ, यहां पर आता हूँ, अब तुमारे इस वाले पार्टने के वाला हमको actual बता दो, हम actual बता दो, जिसके लिए यह f of x discontinuous होगा, तो मुझे बताओ, f of x discontinuous कव होता, साइन तो पहले से continuous होता है, साइन को तो कोई दिकत नहीं, gif के वजए से discontinuity आएगे, तो मुझे बताओ, यह वाला function discontinuous कव होता है, जब अंदर वाला integer होता है, अभी तो discuss कियाता है, gif function कव होता है, जब अंदर वाला function क्या होता है, integer होता है, मैं यहाँ पर साफ साफ लिख दूँगा, f of x is discontinuous, f of x is discontinuous at x square is equal to integer, doubt है के समझने में, बताओ मुझे, x square जब जब integer होगा, तब तब यह क्या होने वाला है, सब तब यह होने वाला है, discontinuous, बात पूरी clear है कि नहीं clear है, चलो, यहाँ तक भी अपने को clear हो जुगा है, तो अब x की value क्या होगी, यह को मुझे बताओ, integer होना जरूरी है, उसके बगर काम नहीं होगा, जब जब यह x square integer होगा, तब तक यह function discontinuous होगा, मानते हो कि नहीं मानते हो, f of x discontinuous कब होगा, उसका answer यह है, sign के वजए से f of x कभी discontinuous नहीं होगा, sign function क्या होता है, पुली तरीके से continuous बात कर चूरी काम है, तो फिर discontinuity कौन लाएगा, वो तो gif लाएगा, कभ लाएगा, curve बता याथा, टिस्द इस्टाना था yif, इंटीजर फे ब्रेक आता हें? कहां देगे यहां बरेक कर देगे हैं? कहां पर ब्रेक आता है? इंटीजर पर ब्रेक आता हे, इंटीजर पर फक्शन डिसक्टेन होता है तो जब अंदर वाला function क्या बनेगा integer तो मैंने रिखा था ना महां पर छलो मैंने एकदम रिखा यहां पर x square integer होगा बराबर है तो x क्या होगा tell me x x क्या होगा तो मैं यह बोलूंगा x होगा x होगा plus minus of square root of integer yes or no yes or no अच्छा कोई भी integer चलेगा क्या क्या one चलेगा क्या क्यों नहीं क्यों चलेगा one बताओ एकदागा one रुखो one का gif किता होता one का gif किता होता ना हाँ one पराबर है अब वो जाने दो यहाँ पर one रुख एकदागा यह भी रखेंगे ना हो थायगव साइन क्या हो जाएगव हें हाइन क्या हो जाएगा Sultan पाइट हो साइन पाइट आप वा पांड़र चाँ जाय तो फंक्वें क्या हो Britishly जाएगा मुझे क्या चाहिए इसका मतलब उझ्छे एकी जगव नहीं चलेंगा तू चलेंगा एक जगव पर नहीं तू पाई हो जैगा मैं इसलेगा न 2 πाई कित्था होता है tiर 2tay 2o1 ran 125 x 0 इल चक्छ भी रखो लू सब्छान बका हूसर तो feedback everyone party जाएगा राकिया क्या ठीक क्या है थ्लिदभी सब यहां पर क्या नहीं चाहिए है यहां फैरि में चाहिए नहीं चाहिए हैं यहां पर यहां पर यह Q2 Associate deputy score अगना 4 नहीं जाहिए अच्छा चलो एक वन तो नहीं चल रहा- उसकी जगर 2 रख सकते गया है इंटेजर राघ्सक्टेगा हाह रूट टू रूट टूट इंटेजर नहीं है रख सकते क्या हम सकते gonna अंदर रूट 3 is not an integer ना या 4 रख सकते क्या नहीं रूट 4 किता हो जाएगा 2 तो x2 ले लेगा तो जैसे x2 ले लेगा sin 2 by 0 हो जाएगा तो पूरा 0 function बन गया continuous पड़ मुझे क्या बनाना है जैं- média अच्छा मैं अंधर 5 रख सक्ता हूं रूट 5 रख सकते कोई problem दिशक्सक्स सकते क्या जो कम चैने समझा है कर दो एक यहाँ पर क्या रखना एक कि जगा पे इस सकत वर्न हर आप नहीं रख सकता हूं तू रख सकता हूं 3 रख सकता हूं 5 रख सकता हूं मतलब ऐसे नंबर मुझे रखना पड़ेगा डी समझ में और निया रहो है एसे numbers मुझे यहाँ पर रखने पड़ेगा रखने पड़ेगा रोह हुआ मैं यह पांग रहा है मुझे 2,3,5 मतलब मुझे कैसघे मिजह इर इर्राशनल नंबर चाहिए मतलब X क्या होगा X is equal to plus minus root 2 मतलब X क्या हुआ? root 2 मतलब X क्या हुआ? irrational अंदर रखा मैंने 3 क्या बना? root 3 root 3 किस की value है? X मतलब X क्या बना? irrational अंदर का रखूँँगा 5 मतलब बाहर क्या होगा? root 5 root 5 मतलब क्या होता है? irrational एक्स की वैलु अल्टिमेटली क्या होनी चाहिए एक्स यह इर्रैशनल होनी चाहिए यह सारी सब किसकी वैल्यू है यह सारी X की वैल्यू है तो अब मुझे X क्या चाहिए इर्राशनल चाहिए तो क्या यह इर्राशनल होगा यह कितना है पर कहां गया यह हाँ इचाहर यह इधर क्यार रखने पर है क्या बनता है रूट नव रचनल हो जाएगा यह रखता हूं रूट पांच रिस्चनल है अच्छा यह रखो बर रूट प्या हो गया इंटीजर बन जाया यह पैसकत है क्यार 25 हो जाएगा मतलब 5 हो जाएगा इंटीजर तो आंसर क्या हुआ अपना भी बॉम्बे इस दिवर आंसर विकॉज एक ही जगह और रखने पर रूट 5 बन जाता है रूट 5 इस इर्राशनल तो यह one of the very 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 good question कि तुमारी MSTD में आ चुगा कि एस्थे मुझा लगता है कि इस्थे अच्छा कोश्ण आंडा बहुत बढ़ीया कोशह नहीं एगए ही इस पता नहीं चलेब यह तो पता कर लेगा क्योंकि डिसकंटिनेस कश इंकर बनता इंटिजर सुआ है तो इसवह क्या पड़िए involves पराबर है यह जो तो पता कर लेगा इर्राशनल नम्बर डालने लेकिन क्या डालेगा इस में इंपोर्टन तुझे तो अंदर ए रखना है जब तक ए निकालेगा ने तब तक रखेगा यादू तो पता भी चल जाएगा कि एर्राशनल है लेकिन क्या रखू एक ही जगह पर जिससे कि एर्राशनल बन जाए तो यह निकालना ज़रूरी है समझ में आया तो ऐसे कोचेंगे तो तुमको प्रैक्टिस करने पड़ेगा कभी को बार आ सकता है एकात बार और मैंने समझा दिया चलो अगर समझ में आ तो ठीक है समझ में आ सबको आगे बढ़ू चलो बहु यह तो बन जाएगा function 0 पर continuous है बना लोगे आराम से तो definition कौन सी उस करूँगा definition उस करूँगा left hand limit of the function attack is equal to 0 left hand limit of the function is equal to right hand limit of the function is equal to value of the function here we are using left hand limit is equal to right hand limit is equal to value of the function why we are using 0 के left पर और 0 के right पर अलग लग definition है 0 के left पर ये definition 0 के right पर ये definition exact 0 पर ये definition तब पर अलग लग definition है अपने को तीनों solve करना पड़ाएगा यह निकालना है पने को ठीक है क्या तो left hand limit पहले solve कर लेते हैं बताओ left hand limit limit x approaching towards 0 from negative side कितना हो गया 1- o 1- ए सो री टाइरेक फार्मुला मुने लिमिट चेप्टर न done पढ़ा था, 1- वण पन कॉस x बाइक सिके सक्वेर वता है वन界्स वड़्य माइस कोस एक्स उजिका स्क्वेर चाहिए, अब बढूर उचे का स्क्वेर ही, मैं यहां पर क्या खरूंगा लिमेट, x approach 0 from negative side, 1- cos क्या लिखाया आपे, तो नीचे में भी कहाया चाहिए, 4x का square चाहिए ना रहे, जो same by same चाहिए ना आपने को, पर ये तो extra में लाए आपने, तो extra में क्या कर देंगे, manage भी कर लेंगे, आप 4 का square ना, ये कितना हो गया answer, 1 by 2, into कितना हो गया, 16 कितना हो गया, 8, ये LHL है ना, तुम जानते हो ना, LHL की value कितनी आ गई, LHL बराबर क्या होता, value होता होता न, तो क्या लिखेंगे अपन, f of 0, f of 0 कितना है, a, 8 बराबर कितना हो गया, a, खतम, RHL निकालने के जूरूती नहीं है, हो गया, 8 आगया answer अपना, clear है का निकालना होता हो, मतलब, RHL को पहले rationalize करना पड़ेगा, अगर हमको rationalize करेंगे, तो देख, ये 16 बन जाएगा, और ये 16 और ये 16 और ये 16 कड़ी आएगा, बराबरा ना, तो पहला, पहला काम अपना हो, इसलेज करना, तो लिमिट फूट कर देंगे, समझ में, यहां से प्रसीड करना पड़ेगा, RHL, बट LHL डारेक्ट फॉर्मूला इसलिए पर LHL से ट्राइख किया, कोई भी डाउट समझने में, पूरा समझ में आया, चलो, well done, we do one more question, then, end करते हैं, यह आचुका question बढ़ी है, GIF अलबाव, समझा, ले रहे करे, हम अभी एक और question GIF का ले रहे हैं, पराबर है, तो यह question को भी समझ लो, हमारा काम हो जाएगा, function क्या दिया हुआ हुआ है, मैं लिख लेता हुआ, function तुमको दिया हुआ है, GIF of X, minus GIF of X by 4, X में कोई भी real number रख सकते हैं, उसने बोला, GIF है, greatest integer function, तो, चारों में से क्या सही होगा, क्या right hand limit exist करेगा, left hand limit exist नहीं करेगा, क्या left hand limit, right hand limit exist करेगा, बड़ दोने एक वल नहीं होंगे, क्या F of X continuous है क्या, continuous मत कब होता है F of X, जब left hand limit, right hand limit, value तीनों बराबर होंगे, तुमको पता है, अपन direct limit नहीं put up कर सकते हैं, क्या है, GIF, मैंने limit chapter में बता आया था, जब भी GIF हो, fractional part हो, modulus function हो, तो उस समय हमें अपन direct limit नहीं put करते हैं, जब तक वो break नहीं होता है, समझ में आया, तो मैं सबस्ते पहले left hand limit निकालता हूँ, limit x approaching towards, किस point पर तुम continuity check कर होगे, सारे options 4 पर है, तो अपन 4 पर चेक करेंगे, तो x approaching towards 4 from left side of the function, function कुन सा है तुमारे पास, GIF of x minus GIF of x by 4, yes or no, अब तुमें क्या करना, 4 से थोड़ी छोटी value चाहिए, और यही पर निप्टा देंगे question, बटा पड़ो जाएगा, 4 से थोड़ी छोटी value चाहिए, less than 4 ना, less than 4 कोई value बताओ मुझे, तुमें value चाहिए, 4 से जरासी छोटी, मतलब मैं value उठाओंगा, 3.9999 उठाओंगा, पराबर है, चलो, तो x की place पर अगर मैं, x की place पर अगर मैं, 3.999 डालूंगा, तो उसका GIF कितना होता है, 3, तो यहाँ पर क्या लिखूंगा, clear हुआ, अच्छा, माइनस, यहाँ पर डालो, 3.999 by 4, 0.something, 3.99 by something, 4, कितना होगा यह value, 3.9 by 4 कितना होता है, 0.9 by 4 कितना होता है, 0.0 something का GIF कितना होता है, 0.1 का integer value 0, 0.2 का 0, 0.3 का integer value 0, यहाँ पितना ही, 0 तो तो उमारा answer कितना है, तो LL सुमारा 3 आए, left hand limit, what about right hand limit, limit x approaching toward 4 from positive side, सुमारा function यहाँ पर अलोड़ी लिखा हुआ है, या सौर नो अब मैं लेता हूँ 4 से 080 बढ़ी वैल्यू यार अप्रोजिंग टुवाड़ फोर फ्रॉम राइट साइड पॉर से बढ़ी वैल्यू मतलब 4.0001 यह तुमारी एक्स की वैल्यू है यह कंसिलेटर कर रहे है पन जली तो बता ना 4.0001 का जी आएफ है की 4.0001 by 4 4.0001 by 4.0001 something 1.0001 का अगर घया अगया गया 3 लह चल बी हांग्या और अगर एक्डाइक टेक्ट तो एक्डाइक्ट बताू एक्डाइक्ट बाताँ फार फोर बताना होँग है कि अर्यार लेचेल निकाल लिया आर एक्डाइक फूर रहो रहो एक्डाइक रखों यहांपे GIF of 4 GIF of 4 by 4 GIF of 4 4 GIF of 1 1 आंतर गित आया 3 तो LHL का भी आंसर 3 RHL का भी आंसर 3 KALU का भी आंसर 3 LHL बराबर RHL बराबर value of the function their function is continuous at x is equal to कुंसा मैच करेगा answer यह अपना आंसर मैच कर जाएगा function is continuous at x is equal to समझा अगर अगली बार GIF का कोशन आदो बना पाओगे सीधा value रख के check करने का वाई होप आपको यह continuity chapter समझ में आया होगा आया के निया बढ़े समझ में बना लोग कोशन चलो फिर हम लोग अभी इसको end करते हैं chapter को हम लोग मिलते कल वाई पाई पाई राई आप आपको अगर आपको अभी इसके पाते हैं प्रूप का इसके उसे ने इसके बाई पार पार अबर्वें रग्ते झाल झाल